Amritpal Singh को भारतीय पुलिस ने 22 अप्रैल 2023 को Firearms और आर्म्स एंड एम्यूनिशन के अवैध कब्जे से संबंधित एक मामले में गिरफ्तार किया था। उन्हें न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया और पूर्वोत्तर राज्य असम के डिब्रूगढ़ सेंट्रल जेल भेज दिया गया। डिब्रूगढ़ सेंट्रल जेल, जहां सिंह वर्तमान में कैद है, एक हाई सिक्योरिटी वाली जेल है जिसमें कई हाई प्रोफाइल कैदी रहते हैं, जिनमें आतंकवादी और क्षेत्र में सक्रिय विभिन्न विद्रोही समूहों के आतंकवादी शामिल हैं। जेल में सीसीटीवी निगरानी, इलेक्ट्रॉनिक सुरक्षा प्रणाली और एक अच्छी तरह से सुसज्जित चिकित्सा केंद्र सहित आधुनिक सुविधाएं हैं। अधिकारियों द्वारा हाल ही में दिए गए बयानों के अनुसार पहले की रिपोर्ट में कहा गया है कि सिंह अपनी पत्नी की प्रेगनेंसी के कारण देश से भाग गए हैं। यह गलत है। उन्होंने खुलासा किया है कि अरेस्ट से पहले सिंह वास्तव में कुछ समय के लिए निगरानी में थे और उन्हें उस समय अपनी पत्नी की प्रेगनेंसी के बारे में पता नहीं था। कुछ लोग अनुमान लगाते हैं कि वह सोशल मीडिया पर अपनी प्रसिद्धि बनाए रखने की कोशिश कर रहा था और उसका पाकिस्तान समर्थक खालिस्तान आंदोलन उसके बिना फेल कर सकता है। सिंह की अरेस्ट से विवाद छिड़ गया है क्योंकि उनके परिवार का दावा है कि वह निर्दोष है और उनके खिलाफ आरोप निराधार है। ब्रिटिश उच्चायोग ने भी उनकी अरेस्ट पर चिंता जताई है। मामला अभी भी चल रहा है और जांच के बारे में और विवरण सामने आना बाकी है। uk ने मानवाधिकारों की स्थिति और भारत में विदेशी नागरिकों के साथ व्यवहार के बारे में सवाल उठाए हैं, जो कुछ लोगों का तर्क है कि यह उनकी पाखंडी औपनिवेशिक मानसिकता को दर्शाता है। दूसरी ओर पुलिस का दावा है कि सिंह भारत में आर्म्स एंड एम्यूनिशन की स्मगलिंग में शामिल था और वह इस क्षेत्र के कई मिलिटेंट समूहों के संपर्क में था। ने उनकी रिहाई की मांग करते हुए एक सोशल मीडिया अभियान शुरू किया है और आरोप लगाया है कि उन्हें मामले में झूठा फंसाया जा रहा है। amritpal singh मामला न्यूट्रल जांच और उचित प्रक्रिया की आवश्यकता को रेखांकित करता है। आरोपियों के लिए ट्रांसपेरेंसी और ता बनाए रखते हुए न्याय सुनिश्चित करना महत्वपूर्ण है। भारतीय होने के नाते हम चाहते हैं कि सरकार जल्द से जल्द और हमेशा के लिए पाकिस्तान समर्थित खालिस्तान आंदोलन को रोक दे।